अब तक हम इंसानों को लगता था कि इस पूरे ब्रह्मांड में सिर्फ पृथ्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां पर हम इंसान रहते हैं, लेकिन अब हमारे वैज्ञानिक पता लगा चुके हैं कि ब्रह्मांड में हमारी पृथ्वी जैसे ही और भी ग्रह मौजूद हैं। वैज्ञानिक पृथ्वी जैसा दूसरा ग्रह खोजने सालों से लगे हुए थे, लेकिन अब वैज्ञानिकों ने ऐसा ग्रह खोज निकाला है जहां पर लाइफ रिवॉल्व होने की हर पॉसिबिलिटीज़ हैं। हमारे solar system के बाहर मौजूद है ये exoplanet, जिसका नाम है K O I five seven one five zero one. इस प्लैनेट को वैज्ञानिक earth 2.0 भी कहते हैं। इस प्लैनेट पर लाइफ को सपोर्ट करने की हर तरह की पॉसिबिलिटीज़ मौजूद हैं। ये प्लैनेट हमारे सूरज जैसे ही एक स्टार को ऑर्बिट करता है, यानी कि ये प्लैनेट भी अपने solar system में मौजूद है। ये प्लैनेट केडवॉर स्टार को ऑर्बिट करता है, जो हमारे सूरज से आकार में छोटा और कम चमकीला है। ये स्टार 70 बिलियन सालों तक ऐसा ही रहने वाला है। ये exoplanet अपने स्टार के गोल्ड लॉक जोन में मौजूद है, यानी कि ये प्लैनेट अपने स्टार से एक परफेक्ट दूरी पर मौजूद है, जहां पानी लिक्विड फॉर्म में रहता है। ये ग्रह अपने सूरज के हैबिटेबल जोन में है, जहां ना ज़्यादा गर्मी है और ना ज़्यादा सर्दी। ये प्लैनेट 5 से 8 बिलियन साल पुराना है, यानी कि हमारे solar system से भी 1 बिलियन साल पुराना है। ये पृथ्वी से 10% बड़ा है और इस प्लैनेट पर पृथ्वी से भी ज़्यादा डाइवर्सिटी होने की संभावना है, जहां पर किसी न किसी तरह की लाइफ होने की पूरी पूरी संभावना है। वीडियो में दी जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।